आज बना रहे हैं सिंधी स्पेशल वड़ी पटाटा या वड़ी आलू। वड़ी जो होती है वो उड़द दाल से बनाई जाती है। मैंने ये रेसिपी पहले भी शेयर की है, लेकिन वो मेथड अलग था और ये मेथड अलग है और फार बेटर भी है। ये जानने के लिए आपको वीडियो एंड तक देखना होगा। मैं Nikita Ahuja स्वागत करती हूँ आप सभी का मेरे चैनल में। चलिए शुरू करते हैं। वड़ी पटाटा बनाने के लिए इन इंग्रेडिएंट्स की रिक्वायरमेंट है। वीडियो लाइक, दोस्तों के साथ शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए एंड बेल आइकन को भी क्लिक कर लीजिए। तो सबसे पहले हमें कुकर में हम ऐड कर देंगे एक चम्मच ज़ीरा, ऑयल ऑफ कोर्स 2 टेबलस्पून्स और साथों साथ महीन कटी हुई प्याज। प्याज को हमें अच्छे से भून लेना है ब्राउन कलर होने तक। इन सारी चीज़ों की मात्राएँ आप स्लाइड में चेक कर लीजिए। तो ये देखिए प्याज जो है ब्राउन हो चुका है। अब हमने इसमें आधा कप पानी ऐड करना है और इसे मिक्स कर देना है। सिर्फ आधा कप, ज़्यादा नहीं ऐड करेंगे। इसके बाद हमें एक विसल तक इसे कुक करना है। ये क्यों करना है वो आप आगे देखिए, क्योंकि हमें प्याज ब्लेंड कर लेना है, तभी ही जो वड़ी पटाटा का फ्लेवर है ना वो बहुत ही अच्छा आता है, टेक्सचर अच्छा आता है। अब हमने ये पेस्ट तैयार कर दी। इसमें हमने हरी मिर्च ऐड कर दी है और ginger garlic paste. Ginger garlic को मैंने क्रश कर लिया था हाथों की सहायता से। आप चाहें तो रेडीमेड पेस्ट का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन इस तरीके से स्वाद ज़्यादा आएगा। एक मिनट तक इसे भी कुक कर लिया है। अब हमने टमेटो प्यूरे ऐड करनी है और टमाटर को बहुत ही अच्छे से भून लेना है ताकि टमाटर का कच्चापन पूरी तरीके से निकल आए। लगभग 6 से 8 मिनटों का टाइम लगने वाला है इस प्रोसेस में। तो साथों साथ हम इसमें नमक, लाल मिर्च पाउडर, हल्दी और धनिया पाउडर ऐड करेंगे। एकदम बेसिक से मसाले हैं जो आपके किचन में आसानी से अवेलेबल होते हैं। इन सबको हमें मिक्स कर लेना है, भून लेना है। जब आप देखेंगे कि इसका ऑयल छूटने लगा है 8 मिनटों के बाद, उस समय पर इसमें पटेटोज़ ऐड करेंगे। तो बड़ी साइज़ के पटेटोज़ ही कट कीजिए क्योंकि वही शानदार लगते हैं इस रेसिपी में। तो हमें पटैटो को भी 1 मिनट के लिए भुनना है एंड साथों साथ 1 मिनट के बाद ही, ज़्यादा समय बाद नहीं, हमने इसमें वड़ी ऐड करनी है। ये आपको आसानी से बाहर स्टोर पर मिल जाती है, नहीं तो आप खुद भी बना सकते हैं घर पे। वड़ी को हमेशा पहले धो लीजिए 2 से 3 बार और फिर ऐड कर दीजिए। अब हमें आलू और वड़ी को साथ में भून लेना है 5 से 6 मिनटों के लिए मीडियम आंच पर। कंटिन्यूसली आप इसे भुनते रहें। जितना आप सब्ज़ी को भुनेंगे उतना आपकी सब्ज़ी का स्वाद इंक्रीज हो जाएगा। चलिए लगभग 6 मिनट हो चुके हैं। अब हम इसमें गरम मसाला ऐड करेंगे। आप चाहें तो इसमें मीट मसाला, मैगी मसाला का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। गरम मसाला से फ्लेवर और इंक्रीज हो जाता है।
और कसूरी मेथी, ये तो आपको पता है एक रिचुअल सा है, मेरी हर सब्जी में कसूरी मेथी डेफिनेटली होती है। तो अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे। मैंने यहाँ डेढ़ से दो कप पानी का इस्तेमाल किया है, जितनी ग्रेवी आपको रिक्वायर्ड है। हम इसे राइस के साथ खाने वाले हैं, इसीलिए थोड़ा ज़्यादा पानी ऐड कर रहे हैं। अब इसको सीटी लगा देंगे। कितनी सीटी लगानी है? मैं यहाँ सिर्फ दो सीटी लगा रही हूँ क्योंकि सब्ज़ी को हमने ऑलरेडी काफ़ी देर तक भून लिया था, तो ये हल्की सी सॉफ्ट हो ही चुकी है। अगर ज़्यादा सीटी लगाएंगे ना तो आपकी वड़ी जो है वो एक्स्ट्रा सॉफ्ट हो जाएगी और वो बिल्कुल अच्छी नहीं लगेगी। तो ये देखिए आलू जो है वो गल चुके हैं, मैंने चेक कर लिया है। वड़ी भी सॉफ्ट हो चुकी है, यानी this is an indication that आपकी सब्ज़ी रेडी हो चुकी है। तो मैं फ्लेम ऑफ कर दूंगी। आप देख सकते हैं कलर कितना ही मज़ेदार लग रहा है। ये रेसिपी ना मुझे मेरी कज़न अंजलि ने शेयर की है, लाइक इस तरीके से ब्लेंड करते हुए प्याज को, बहुत ही मज़ेदार बनी है। वो प्याज का कच्चापन नहीं दिख रहा है इसमें। मैं इसे खाऊंगी येलो राइस के साथ जो टमाटर और मस्टर्ड से बनाए जाते हैं। इसकी रेसिपी भी मेरे चैनल पर है। वाइट राइस के साथ आप खा सकते हैं, लेकिन मेरे घर पे इसी तरह कॉम्बिनेशन पसंद है। तो मैं आपको अब दिखा देती हूँ Sindhi Vadi Patata कैसा दिखता है। अब एक हाथ से शूट कर रही हूँ, एक हाथ से ये पीसेस तोड़ रही हूँ, थोड़ी दिक्कत लगती है। Anyway just look at it, गरम गरम वड़ी विथ गरम गरम चावल, बहुत अमेजिंग स्वाद बना है, बहुत खुशबू आ रही है घर में। तो डेफिनेटली आप भी Sindhi Vadi Patata ट्राई करें और कमेंट सेक्शन में मुझे बताएं कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी। पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि ऐसी यम्मी रेसिपीज हम हमेशा आपके साथ शेयर कर सकें। मिलते हैं अगले एपिसोड में एक न्यू रेसिपी के साथ। Until then follow us on all social media platforms, Instagram Nikita cookbook, Facebook, YouTube, Twitter Nikita Ahuja. This is Nikita, bye bye, take care, stay healthy, stay happy, stay safe.